नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत Gadget Gyan से आप सभी को का स्वागत करता हूं। तो जी हाँ, ये टेबल इतना खाली खाली क्यों लग रहा है? जी हाँ, तो चलिए भर दिया जाए टेबल को और ये हम भरते हैं अपने टेबल को। जी हाँ, <laughs> तो टेबल को हमने भर दिया है यहाँ पे। तो ढेरों earphones यहाँ पर हम लेकर के आए हैं आपके लिए, जहाँ पर हम इसका एक क्विक अनबॉक्सिंग, फर्स्ट इंप्रेशन क्या है, कैसा है, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट्स आए हुए हैं हमारे पास, तो इन सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर हम बताएंगे कि इसमें से आपको कौन सा खरीदना चाहिए। ये जितने भी यहाँ पर आप प्रोडक्ट देख रहे हैं ये सब अंडर 500 रुपीज़ है। और कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहा इन earphones के साथ, क्योंकि मैंने बहुत सारे earphones के साथ मैंने यहाँ पर काम किया है और बहुत दिनों तक मैंने इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पे कंप्लीट एक्सपीरियंस में लेकर के आया हूँ कि सारे earphones कैसे हैं, क्वालिटी कैसी है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है, ऑडियो की क्वालिटी कैसी है। मैंने सभी को इस्तेमाल किया हो पर्सनली, तो मैं आपको एक ब्रीफ आइडिया यहाँ पे दे दूंगा कि यहाँ पर आपको एग्जैक्टली किस ईयरफोन के साथ जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो भी earphones हैं आप लोग काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि भाई सस्ता और बढ़िया earphones आप बताइए हमें। मैं सोचा कि चलो पूरा का पूरा एक कंप्लीट पैकेज ही लेकर के आया जाए। एक ही ब्रांड की तरफ से है सारे के सारे और पैकेजिंग सभी के अलग अलग है। तो चलिए शुरुआत करेंगे एक एक करके। तो यहाँ पर साइड कर लेते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम साइड कर लें इन सारे earphones को। काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट्स है अपने पास यहाँ पे, तो एक एक करके हम सारे earphones के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो ईयरफोन है ये है Hitage की तरफ से HB913। जी हाँ, सभी के बाई लिंक आपको मिल जाएंगे, तो उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। और चलिए यहाँ पर इसे हम निकाल लेते हैं। इसमें से पैकेजिंग वगैरह ठीक है, जो प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है उसके हिसाब से यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पैकेजिंग्स आप यहाँ पर उम्मीद नहीं कर सकते हैं, बट प्राइस वाइज पैकेजिंग मुझे बढ़िया लगा, मैं बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा कि ख़राब है। अब ये जो ईयरफोन है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ये पूरा रबर टेक्सचर के साथ आता है। और आज के समय में जैसे फंकी कलर्स बहुत ज़्यादा चलते हैं, तो फिर ये आप देख सकते हैं कि इसके जो टेक्सचर है ये रबर्स हैं और काफ़ी अच्छा क्वालिटी का रबर है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा भी दूँ, इसको अगर आप पकड़ के खींचिएगा अभी तो ये टूटने वाला जैसा नहीं है, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। 3.5 mm जैक की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे प्लास्टिक मिलता है और ये भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे मतलब ओवरऑल काफ़ी बढ़िया डिसेंट है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर ईयर टिप्स के बारे में। तो ये एक्चुअली मैंने सभी को यूज़ किया हुआ है, वापस से फोल्ड करके रखा हूँ तो बहुत लंबा चौड़ा काम हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको एक एक करके ब्रीफ में मैं आपको बताते जाऊँ। तो ये जो ईयर टिप्स है आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ईयर टिप्स का यहाँ पे जो डिज़ाइन है, जो बिल्ड क्वालिटी है, रेड एंड ब्लैक कॉम्बिनेशन में आता है, तो इसका कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है। अब ये जो है इसके साथ आपको ईयर टिप्स एक्स्ट्रा नहीं मिलते हैं, तो आपके पास अगर एक्स्ट्रा ईयर टिप्स हैं तो आप ट्राई कीजिएगा अगर ईयर साइजेस आपके बड़े हैं, क्योंकि इसके अंदर अगर हम बात करें तो ये आपको स्मॉल वाला ही ईयर टिप्स मिलता है, तो ये एक ड्रॉबैक है इसका। और साथ ही साथ अंदर के ग्रिल में भी यहाँ पे प्लास्टिक ही आपको देखने को मिलता है। लेकिन जो ऑडियो क्वालिटी है वो काफ़ी तगड़ी है और यहाँ पर आपको मिलता है आपके फ़ोन की कंपैटिबिलिटी के हिसाब से आप इसे टॉगल कर सकते हैं।
और ये मल्टी फंक्शनल बटन मिलता है, तो इसकी मदद से यहाँ पर आप कॉल अटेंड डिस्कनेक्ट सारा कुछ आप कर पाएंगे। तो ये रहा पहला प्रोडक्ट और ये है एच बी नाइन वन थ्री। जी हाँ, तो चलिए अब इसे साइड करके अब दूसरे वाले ईयरफोन पे जाते हैं। दूसरे वाले ईयरफोन में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर है एच पी फोर्टी नाइन प्लस और ये भी हाईटेज की तरफ से है। इसमें और भी कुछ कलर्स अवेलेबल हैं, तो मेरे पास जितने भी कलर्स अवेलेबल हैं मैं सारे कलर्स को एक बार में आपके पास ले आऊँ तो जी हाँ जी हाँ जी हाँ, ओके, आई थिंक दो कलर्स हैं अपने पास यहाँ पे। तो ये दो कलर्स अपने पास अवेलेबल हैं हाईटेज का एच पी फोर्टी नाइन प्लस और एक ब्लैक है और एक वाइट है। तो चलिए इसे भी ओपन कर लेते हैं और इसको भी चेकआउट कर लेते हैं। जी हाँ, तो ये देख सकते हैं आप, तो ये वाइट कलर में है और ये वाला जो है ये ब्लैक कलर में है। तो इसे भी निकाल लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये ब्लैक कलर में है और एक वाइट कलर में है। तो यहाँ पर मैं आपको पहले वाइट वाला का दिखा दूँ। तो ये जब आप देखिएगा तो आपको याद आएगा नोकिया के <laughs> earphones जो नोकिया के साथ आते थे। बट एक चीज़ जो मुझे अच्छी लगी, ये पूरा रबर टेक्सचर है, इसकी जो क्वालिटी है काफ़ी फाइन है और काफ़ी अच्छा है। और जितने भी earphones मैंने अभी तक इस्तेमाल किए हैं, अभी मैं आपको बता दूं कि इसके 90% ऑफ द प्रोडक्ट्स हाईटेज के यहाँ पर आपको मिलता है रबर फिनिश के साथ ही आता है। तो यहाँ पर देख सकती है रबर टेक्सचर इसमें भी है और इसका जो three point five M M jack है ये भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पर है। और चलिए यहाँ पर आपको दिखा दूँ तो ये रहा वाइट कलर वाला। अब ये सैमसंग का आपको याद दिलाएगा कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत। अब इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है डिसेंट है, मैं इतना नहीं बोलूँगा कि बहुत ही तगड़ा है। इसमें वोकल्स आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं और ये ब्लैक कलर का है तो ब्लैक वाला थोड़ा थोड़ा सा चीप लगता है दिखने में, लेकिन वाइट वाला थोड़ा बेटर लगता है। अब हम बात कर ले यहाँ पे ऑडियो क्वालिटी की, तो वोकल्स यहाँ पे ज़्यादा आपको क्लियर मिलने वाले हैं। तो आप ज़्यादा कुछ इससे उम्मीद मत कीजिएगा कि आपको ऑडियो क्वालिटी यहाँ पे एकदम बेस बहुत ही ज़बरदस्त मिलेगा या फिर बहुत ही फाड़ू मिलने वाला है। तो वैसा कुछ यहाँ पर आपको नहीं मिलने वाला है। इसके अंदर ऑडियो क्वालिटी उतना कुछ ज़बरदस्त नहीं है, वोकल्स बहुत ज़्यादा क्लियर है। तो अगर आप फ़ोन वोन पे लंबे टाइम तक बात करना चाहते हैं, अगर आपके पास कोई महंगा ईयरफोन है तो मैं बोलूँगा कि अगर कॉल पे ज़्यादा अटेंड करते हैं तो उस ईयरफोन को साइड में रख लीजिए और ऐसे earphones को आप इस्तेमाल कर सकते हैं regular regular day to day usage में। तो इसकी वजह से आपका ईयरफोन भी बचा हुआ रहेगा। चलिए अब अगले ईयरफोन के पास जाएं, उसके पहले मैं बोलूँगा कि अगर चैनल पे नए तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट, तो और वीडियो अगर पसंद आ रही है तो लाइक भी कर लीजिएगा। ये है हाईटेज की तरफ से एच पी एट थ्री वन और बिग बेस एक्स्ट्रा बेस जैसा लिखा है वैसा है भी ये। आ, मुझे प्राइसिंग वाइज काफ़ी बढ़िया लगा, 200 जितना इसकी आसपास इसकी प्राइस है और इसका बिल्ड इन डिज़ाइन भी मेरे को ठीक ही लगा, नॉट दैट ग्रेट बट हाँ बढ़िया है। सबसे अच्छी चीज़ है कि ये इसका जो इन ईयर टिप्स है ये प्लास्टिक मटेरियल का होने की वजह से यहाँ पर आपको काफ़ी लाइट वेट आपको फील होगा और इसकी ऑडियो क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी फंकी कलर्स हैं, ग्रीन और वाइट कलर का यहाँ पे कॉम्बिनेशन है। और ये भी आपको रबर नहीं बोलूँगा, ये जो यूजुअल आप देखते हैं है ये भी एक रबर ही, लेकिन आपको जितने भी earphones अभी मैंने दिखाया थोड़ा सा उससे डिग्रेडेड रबर है। और यहाँ पर आपको गोल्ड प्लेटेड यहाँ पे 3.5 पॉइंट mm जैक मिल जाता है, तो ये एक अच्छी चीज़ इसमें है। तो इसका जो ऑडियो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है, बेस भी अगर ढूंढ रहे हैं, ट्रेबल भी, मतलब बेस काफ़ी ज़्यादा फाइनली ट्यून्ड है और काफ़ी बढ़िया मुझे लगा। मल्टी फंक्शनल बटन्स मिल जाते हैं, कॉल अटेंड वगैरह में कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। और चलिए ये वाला हो गया। अगर आपको बेस पसंद है, लाइट बेस, और बजट अगर आपका दो सौ रुपये तक का है तो इसके साथ आप जा सकते हैं। तो Hitage H P eight three one. चलिए अगले प्रोडक्ट की तरफ जाते हैं और यहाँ पर भी काफ़ी सारे एक ही वाले हैं। जी हाँ, तो आपको मैं दिखा दूँ तो ये हाईटेज की तरफ से ये सारे के सारे earphones हैं और ये है हाईटेज का यूथ सीरीज़। जी हाँ, H P seven six eight, और ये सारे के सारे तीनों के तीनों एक ही हैं, बट इसमें ये वाइट है, ये ब्लैक है और ये भी ब्लैक है। तो चलिए ये भी सारे के सारे एक ही है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ कि हाईटेज में यहाँ पर जो आपको मिलता है, तो ये यूथ सीरीज़ की अगर हम बात करें तो यूथ सीरीज़ इनके काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। तो यूथ सीरीज़ में आपको यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी, डिज़ाइन सब कुछ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलेगा। तो इसकी आप देख सकते हैं कि बिल्ड क्वालिटी वगैरह जो केबल की जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। इनफैक्ट यहाँ पे सिलेंड्रिकल शेप में आपको यहाँ पे मल्टी फंक्शनल बटन्स मिल जाते हैं। तो इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है इसमें बेस और ट्रेबल भी आपको बढ़िया मिलेगा। तो बेस ट्रेबल अगर सारा कुछ आप ढूंढ रहे हैं, अच्छी ऑडियो क्वालिटी ढूंढ रहे हैं, तो इसमें आपको बढ़िया ऑडियो मिलेगा और काफ़ी रीजनेबल प्राइस पे है। तो प्राइसिंग वाइज मैं बोलूँगा कि ये काफ़ी ज़्यादा जस्टिफाइड है। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं अंदर की तरफ यहाँ पर आपको प्लास्टिक ही मिलता है ग्रिल, और पीछे की तरफ यहाँ पे कुछ डायमंड शेप में आपको मिलता है। तो जितने भी ये earphones हैं सभी दो सौ ढाई सौ रुपये के रेंज में हैं। तो आप कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यहाँ पे उम्मीद मत कीजिएगा कि बहुत ही तगड़ा ताबड़तोड़ आपको मिलेगा, बट प्राइसिंग को जस्टिफाई करना ज़रूरी है। तो अब चलिए ब्लैक कलर वाला भी आपको मैं इस यूथ सीरीज़ का दिखा दूँ। ये भी सेम ही डिज़ाइन है, पीछे डायमंड वाला शेप मिलता है, सिर्फ अंतर इतना है कि ये ब्लैक कलर में है। आप देख सकते हैं रिंग इसमें आपको मिल जाता है ऐसा कुछ, इसके पीछे भी डायमंड शेप है और ऑडियो क्वालिटी इसकी भी अच्छी है और केबल भी इसका सेम टू सेम मटेरियल है, सिर्फ कलर के डिफरेंस हैं। तो चलिए ये वाला भी आपने देख लिया यहाँ पे, और सारे प्रोडक्ट्स के बाई लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाने वाले हैं। तो ये भी ये ब्लैक कलर ही है, तो कोई मतलब नहीं है तीन तीन इधर सेम खोलने का। चलिए अब अगले earphones की तरफ जाते हैं। तो ये है हाईटेज की तरफ से ये ईयरफोन H P three one five, और चलिए इसे मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो इसे अगर हम अनबॉक्स कर दें तो अभी आप यहाँ पे देख पाएंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक कलर है। मैंने इतने सारे earphones मैंने अभी तक देखे, ये ऑरेंज कलर का है और वाइट कलर का टेक्सचर है, तो जिसकी वजह से काफ़ी बढ़िया लगता है। कॉपर फिनिश जैसा आपको लगेगा, कॉपर जैसा आपको यहाँ पर वायर की क्वालिटी, और इसकी भी वायर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो मैं आपको दिखा दूँ तो ये देख सकते हैं बिल्ड क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी में तो कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पे three point five M M jack भी आप देख लीजिए, ये भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे क्वालिटी है, मटेरियल है। और इन ईयर टिप्स की अगर हम बात करें तो इन ईयर टिप्स में आपको दिखा दूँ यहाँ पे, तो पैकेजिंग वगैरह पे तो काफ़ी अच्छा हाईटेज ने यहाँ पे काम किया और साथ ही साथ ऑडियो क्वालिटीज़ पे भी काम किया हुआ है। तो देखिए ये भी सेम टू सेम, अंदर के जो ग्रिल्स हैं ऑलमोस्ट सभी earphones में सेम है, लेकिन पीछे की तरफ जो रिंग और जो डिज़ाइन है काफ़ी बढ़िया है। इसकी भी ऑडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर अगर आप थोड़ा पंची बेस अगर ढूंढ रहे हैं तो इसके अंदर आपको मिल जाएगा पंची बेस, और इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, लाइट वेट है और इन ईयर फिट भी काफ़ी बढ़िया होता है। तो इसका भी बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाने वाला है। तो चलिए इसे भी हम अंदर डाल करके अब अपने अगले ईयरफोन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला ईयरफोन जो हमारा है वो है यहाँ पर एच पी थ्री वन फाइव, और चलिए इसे भी अनबॉक्स कर लें हम लोग। और तो सारे earphones की ये प्राइसिंग के वाइज की यहाँ पे पैकेजिंग होती है, बट ऑब्वियस है कि पैकेजिंग इनकी आप देख सकते हैं कि चॉकलेट वाले लॉलीपॉप जैसे पैकेजेस में है, बट हाँ क्वालिटी मेन चीज़ होती है। तो हाईटेज के सारे earphones की क्वालिटी प्राइस को जस्टिफाई करती है। ये ब्लू कलर में जैसा कलर वैसा पैकेट, काफ़ी अच्छा ये मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है। इसके अंदर भी आप देख सकते हैं सेम यहाँ पर इन ईयर आपको मिलता है, पीछे की तरफ भी ऑलमोस्ट सेम डिज़ाइन है। तो जो ऑरेंज वाला आप देख रहे हैं, आपने देखा वैसा ही कुछ यहाँ पर है, लेकिन ये ब्लू कलर में है। और साथ ही साथ यहाँ पर इसके कलर वायर्स वगैरह काफ़ी अच्छे हैं, वायर की क्वालिटी भी अच्छी है। यहाँ पर आपको मल्टी फंक्शन बटन्स मिल जाते हैं और इसकी भी केबल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। सेम ऑडियो क्वालिटी है इसमें और जो ऑरेंज वाला जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले दिखाया, दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं है और सेम ऑलमोस्ट आपको मिलने वाला है। अगला जो प्रोडक्ट है वो है यहाँ पर एच पी सेवन वन थ्री। इसका पैकेजिंग वगैरह थोड़ा यूनिक है, थोड़ा डिफरेंट है। तो चलिए इसे भी ओपन करके आपको दिखा दूं। तो इसकी जो क्वालिटी है देख सकते हैं, ये रेड कलर में आता है और ये रोप स्टाइल में है। तो इसका जो क्वालिटी जो केबल का है, ये अभी तक के जितने भी earphones आपने देखे उन सबसे बढ़िया इसका केबल क्वालिटी है। केबल क्वालिटी में ये कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज्ड नहीं है, काफ़ी अच्छी इसकी लेंथ भी है। लेंथ ऑलमोस्ट सारी earphones की सेम ही है, लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी थोड़ी आपको बेहतर मिलेगी वायर के कंपैरिजन में, जो भी वायर्स अभी तक आपने देखे हैं। और थोड़ा सा इसका जो इन ईयर टिप है वो थोड़ा सा बड़ा, जैसे आप देख सकते हैं इसका जो सिलेंड्रिकल शेप है ये थोड़ा सा डिफरेंट है। ऊपर की तरफ भी ऐसे कुछ आपको डिज़ाइंस वगैरह दिख जाते हैं। और इसकी ऑडियो क्वालिटी की मैं बात करूँ तो इसका बेस मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, इसका बेस काफ़ी बढ़िया है। और यहाँ पर मल्टी फंक्शनल बटन्स मिल जाते हैं, इसकी मदद से कॉल अटेंड, प्ले, पॉज सारे earphones के अंदर ये आपको मिल ही जाएगा। और अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, आपका एक सब्सक्रिप्शन बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगर मैं बोलूँगा कि पंची बेस वगैरह अगर ढूंढ रहे हैं तो ये ईयरफोन कंप्लीटली वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है, इसमें आप कहीं पर भी निराश नहीं होंगे। अगला जो प्रोडक्ट है वो है हाईटेज का चैम्प 568 और चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर इसके अंदर इसकी जो क्वालिटी है ये काफ़ी डिफरेंट है और काफ़ी फंकी कलर ये मिलता है, ऑरेंज और ब्लैक कलर के टेक्सचर में आता है आपको यहाँ पे, और जिसकी वजह से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो टीनेजर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएंगे। तो मैं बोलूँगा कि अगर टीनेज है और ऑडियो क्वालिटी अच्छी चाहिए तो आप ट्राई आउट कर सकते हैं। बट हाँ, इसका एक जो मुझे निराशा लगा, निराशा नहीं बोलूँगा, हर एक earphones की अपनी अपनी खूबी होती है। तो इस ईयरफोन के अंदर आपको उतना बेस तगड़ा नहीं मिलता है, लेकिन जो एक चीज़ है कि इसके अंदर जो आपको क्वालिटी मिलती है, बेस काफ़ी फाइनली रिफाइंड है इसके अंदर, तो जिसकी वजह से बेस यहाँ पर आपको फाइन मिलेगा। और अक्सर हमारे अंदर कैसा घुसा हुआ है कि बेस जिस ईयरफोन में आता है वही ईयरफोन अच्छा होता है, ऐसा नहीं होता है। सारे earphones की अपनी अपनी क्वालिटी होती है, अपनी अपनी खूबी होती है। तो इसमें बेस आपको फाइनली ट्यून मिलेगा, ट्रेबल काफ़ी अच्छा इसमें ऑप्टिमाइज्ड है, जिसकी वजह से इसमें ट्रेबल वगैरह काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा। और आप देख सकते हैं इसकी बिल्ड एंड डिज़ाइन क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, हाईटेज की ब्रांडिंग मिल जाती है, यहाँ पे मल्टी फंक्शन बटन, और इसका जो केबल है नीचे की तरफ वाला जो पोजीशन वाला जो केबल है ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का, लेकिन ऊपर जब आप आइएगा तो ये थोड़ा सा यहाँ चीप क्वालिटी है, काफ़ी पतला है, तो ये थोड़ा आपको ध्यान रखना होगा कि कहीं ये टूट ना जाए। इतनी भी आसानी से टूट नहीं जाएगा, लेकिन ज़्यादातर चांसेस हैं कि टूटने के डर रहेंगे, तो जिसकी वजह से ऊपर वाला जो पोजीशन है उसमें बोलूँगा कि थोड़ा ध्यान रख करके कीजिएगा यूज़। चलिए अब ये वाला हो गया, अब अगले ईयरफोन की तरफ बढ़ते हैं। और जो हमारा अगला ईयरफोन है वो है यहाँ पर थोड़ा ये प्रीमियम क्वालिटी है, H P nine four one three gold series earphone है। और जैसा कि इन्होंने गोल्ड सीरीज़ लिखा है तो वैसा इसका ऑडियो क्वालिटी भी है और इसकी पैकेजिंग भी आप देख सकते हैं सभी से अलग है। तो जी हाँ, इसका आप देख सकते हैं ये पूरा कंप्लीट ये रोप स्टाइल में है, ये रस्सी के स्टाइल में इसका ये केबल है। तो केबल की क्वालिटी काफ़ी तगड़ी है, काफ़ी ज़बरदस्त है, कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। 3.5 पॉइंट mm जैक देख करके भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सच में ये प्रीमियम वाला है, गोल्ड सीरीज़ है। यहाँ पे देख सकते हैं स्टेनलेस स्टील का आपको ये मिलता है 3.5 mm जैक, यहाँ तक कि ये वाला भी आपको यहाँ पे स्टेनलेस स्टील का ही मिलता है। यहाँ जो बटन आपको मिलता है ये काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है और काफ़ी अच्छा इसका टेक्टाइल फीडबैक है। तो मैं बोलूँगा कि ये जो है लिटरली प्रीमियम क्वालिटी सेगमेंट में आता है, लेकिन इसकी भी प्राइस आपको साढ़े तीन सौ चार सौ के अंदर ही पड़ने वाला है, ज़्यादा प्राइस नहीं पड़ेगा। ये काफ़ी अर्गोनॉमिकल डिज़ाइन में आता है और अंदर की तरफ आप देख सकते हैं स्टेनलेस स्टील का है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। गोल्ड सीरीज़ है, प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, पचास सौ रुपये मैक्सिमम, जितने भी कंपैरेटिवली आपको मैंने earphones दिखाए हैं। और इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है काफ़ी तगड़ी है। मुझे बेस हो, चाहे अगर आपको ज़्यादा बेस चाहिए, आपको ट्रेबल यहाँ फाइन चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, तो ये ईयरफोन कंप्लीटली जस्टिफाई करता है। ये मुझे ये earphones काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, इन ईयर फिट भी काफ़ी बढ़िया है और केबल हो चाहे जिसकी लंबाई हो, लेंथ हो, हर चीज़ में अच्छी क्वालिटी है और टैंगल फ्री भी है। तो ये मैं हाईली रिकमेंड करूँगा अगर आपको ये वाला अगर चाहिए तो इसका भी बाय लिंक आपको वीडियो में मिल जाएगा। अगला जो प्रोडक्ट है अपने पास ये है फाइनल, और ये बोलूँगा क्रीम प्रोडक्ट है।
और ये क्रीम प्रोडक्ट जैसा मैंने आपको बोला तो क्रीम पैकेजिंग में भी आता है और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। हाईटेज की तरफ से ये आने वाला है ये ईयरफोन। और इसकी अगर हम बात करें तो ये है मेटल सीरीज़ में, जी हाँ, एम एच सेवेंटी एट है ये। और इसकी अगर प्राइसिंग आप यहाँ देख रहे हैं तो इस प्राइसिंग पे मत जाइएगा, ये भी आपको रफली अराउंड पाँच सौ रुपये तक में ही आपको ईयरफोन मिल जाएगा। इसकी क्वालिटी पैकेजिंग आप जैसे देख रहे हैं बिल्कुल वैसा ही तगड़ा है, ज़बरदस्त है। मुझे काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया इसकी पैकेजिंग ने और साथ ही साथ यहाँ पर इसकी क्वालिटी ने भी। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी प्रीमियम है। यहाँ पर आपको ईयर टिप्स मिल जाते हैं, मल्टीपल ईयर टिप्स हैं। और जो क्वालिटी यहाँ पर आप देख रहे हैं इसकी, ये वन ऑफ द बेस्ट अभी तक हाईटेज में जितने भी आपको मैंने दिखाए। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो मैं बोलूँगा कि इसे ही आप खरीदिए, मैं इसे ही रेकमेंड करने वाला हूँ, क्योंकि इसकी जो क्वालिटी है ये आपको काफ़ी बढ़िया ऑडियो क्वालिटी, बिल्ड, डिज़ाइन सभी चीज़ों में ज़बरदस्त। आप जैसे कि देख सकते हैं कंप्लीट मेटल है, ये पूरा का पूरा जो सेगमेंट आप देख रहे हैं ये कंप्लीट मेटल है ये, तो जिसकी वजह से इसकी बिल्ड एंड डिज़ाइन क्वालिटी में कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। और जैसे पैकेज के ऊपर मेटल लिखा हुआ था वैसे ही यहाँ पर मेटल मिल जाता है। इसकी भी यहाँ पर वायर की क्वालिटी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है और ये भी मेटल का ही आपको मिलता है। इसकी भी टेक्टाइल रिस्पॉन्सेज काफ़ी अच्छे हैं। और अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं मेटल का इस्तेमाल किया गया है और साथ ही साथ इसकी जो वायर की जो क्वालिटी है ये काफ़ी तगड़ी है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। साथ में यहाँ पर आपको वायर एडजस्टर मिल जाता है तो आप इसको फोल्ड करके रख सकते हैं, जो कि इस प्राइस सेगमेंट में हमने कभी भी <laughs> नहीं देखा है। और यहाँ पर भी मेटल आपको मिलता है three point five M M jack के पास। अब ऑडियो क्वालिटी की बात कर लें तो ये ईयरफोन में ऑडियो क्वालिटी में कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, हर चीज़ में ये परफेक्ट है। चाहे बिल्ड क्वालिटी हो, डिज़ाइन हो, चाहे ऑडियो क्वालिटी हो, चाहे कॉल में हो, चाहे इन ईयर फिटिंग हो, हर चीज़ में। क्योंकि इन ईयर फिटिंग के लिए भी आपको यहाँ पे बहुत सारे मल्टीपल ईयर टिप्स मिल जाते हैं। आपके इन ईयर में जो भी आता है आप उसके हिसाब से यहाँ पर आप इसको चूज़ करके फिट कर सकते हैं अपने कानों में। तो इसमें से आपको कौन सा ज़्यादा बढ़िया लगा किसी भी मायने में, कलर में या फिर डिज़ाइन में, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। ये सारे प्रोडक्ट्स के बाय लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया दोस्तों तो फटाफट वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे मजेदार वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो ऐसे प्यार देते रहिए और बोलते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।